हेलो स्टूडेंट्स, पिछले वीडियो में हम mode पढ़ रहे थे बहुलक, जिसमें मैंने आपको इंडिविजुअल सीरीज़ और डिस्क्रीट सीरीज़ के बारे में मैंने आपको बताया था कि इंस्पेक्शन मेथड के द्वारा एक तो हम mode निकालते हैं और दूसरा डिस्क्रीट सीरीज़ में मैंने आपको grouping and analysis table method बताया था। आज हम continuous series में mode कैसे निकालते हैं वो मैं आप लोगों को बताऊंगी। ठीक है, continuous series में भी mode जो निकालने का तरीका है वो एक तो इंस्पेक्शन मेथड के द्वारा है और फॉर्मूले के द्वारा हम निकालेंगे, और दूसरा हम ग्रुपिंग एंड एनालिसिस टेबल के द्वारा भी mode निकालेंगे। ठीक है, तो पहला मेथड मैं आप लोगों को बता रही हूँ, continuous series में इंस्पेक्शन मेथड के द्वारा mode ज्ञात करना। ठीक है, तो इसमें सबसे पहले ध्यान रखने की चीज़ ये है कि आप में आपको इसमें सबसे पहले मोड क्लास जो है कौन सी होगी। ठीक है, तो फॉर्मूला जो होगा mode के लिए z बराबर L one plus del one upon del one plus del two into I. किसी किसी किताब में यहाँ पर आई की जगह सी भी दे रखा है, तो ये क्या होता है, क्लास इंटरवल। continuous series का आप मतलब समझते हो जिसमें एक निश्चित इंटरवल क्लास इंटरवल अंतर पाया जाता हो उसको हम continuous series कहते हैं, जिसको कि हम दशमलव में भी ज्ञात कर सकते हैं। ठीक है, नाउ अब हमारे पास में फॉर्मूला है z बराबर L one plus del one upon del one plus del two into I. ठीक है, नाउ यहाँ पर एल वन क्या है, एल वन यहाँ पर है lower limit of modal class. जो भी आप इंस्पेक्शन के द्वारा मॉडल क्लास निकालेंगे उसकी लोअर लिमिट एल वन कहलाती है। तो यहाँ पर हम इंस्पेक्शन के द्वारा देखते हैं कि सर्वाधिक टाइम्स जो है 15 आया है, 15 सबसे ज़्यादा बार आया है, तो इस वजह से इंस्पेक्शन मेथड के द्वारा जो मॉडल क्लास हो जाएगी वो 60 टू 70 मॉडल क्लास इसके अंदर हो जाएगी। तो लोअर अप तो एल वन क्या हो गया यहाँ पर 60। दूसरा जो चीज है यहाँ पर L one plus del one, del one क्या है यहाँ पर, difference between the frequencies of modal class and pre modal class. Modal frequency जो आपकी, जो आपकी जो मॉडल क्लास है उसकी जो मेन फ्रीक्वेंसी है उसको हम एफ वन से डिनोट करेंगे और उसके ऊपर वाली जो प्रीसीडिंग फ्रीक्वेंसी है उसको हम एफ जीरो से शो करेंगे और जो उसके नीचे वाली जो फ्रीक्वेंसी है मॉडल क्लास के जो नीचे दूसरे वाली फ्रीक्वेंसी है उसको हम एफ टू से शो करेंगे। तो यहाँ पर जो डेल वन है वो किसके बराबर हो जाता है, F one minus F zero, F one minus F zero. तो वो कितना हो जाएगा, एफ वन कितना है फिफ्टीन, एफ जीरो कितना है थ्री, तो डेल वन कितना हो जाएगा ट्वेल्व।
डेल वन कितना हो गया? ट्वेल्व जो है वो हो जाएगा। ठीक है, इसी तरह से अब डेल वन हमने निकाल लिया, डेल टू क्या है? डेल टू मैंने आप लोगों को बताया कि difference of difference of frequencies between the modal class and upper sorry post modal class. तो डेल टू क्या हो जाएगा? F one minus F two. F one कितना है? फिफ्टीन। एफ टू कितना है? टेन। तो मॉडल क्लास कितना हो जाएगा? पाँच। एफ टू बराबर डेल टू कितना हो गया? पाँच यहाँ पर हो जाएगा। ठीक है, अब अपने पास में एल वन की वैल्यू आ गई, डेल वन की वैल्यू आ गई, डेल टू की वैल्यू आ गई और आई क्लास इंटरवल यहाँ पर क्या हो जाएगा? आप सब में देख रहे हैं एक निश्चित क्लास इंटरवल है, कितने का है? तीस से चालीस, चालीस से पचास, पचास से साठ, मीन्स क्लास इंटरवल है टेन। अब अपने पास में सारी वैल्यूज जो है आ गई हैं, आपको सब ध्यान रखना है डेल वन क्या है, डेल टू क्या है, एफ वन क्या है, एफ टू क्या है, कौन से होंगे, ध्यान रखने के लिए सबसे पहले आप लोगों को मॉडल क्लास जो है वो निकालनी है इंस्पेक्शन मेथड के द्वारा। तो उसके बाद में ये सारी चीज़ें अपने आप pre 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 modal class और पोस्ट मॉडल क्लास हम उसके अकॉर्डिंग फिर निकाल सकते हैं। अब हम फॉर्मूले में यदि फिट करते हैं सवाल को तो 60 प्लस डेल वन कितना है, 12, डेल वन कितना है, 12 प्लस 5 इंटू आई कितना है, 10, 60 प्लस 12 अपॉन 17 इंटू 10, तो 60 प्लस 120 अपॉन कितना हो जाएगा, 17। 120 अपॉन 17 यदि हम करते हैं तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाती है, 17 को हम 120 से डिवाइड करें तो कितना आ जाएगा, सात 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 चार ग्यारह, एक सौ उन्नीस, दस में से नौ गए एक, दो में से एक गया जीरो, तो, तो जा नहीं जा सकता है, तो सेवेंटी सेवन पॉइंट पॉइंट लगा करके जीरो बढ़ाएंगे तो सेवन पॉइंट जीरो ये समथिंग आ जाएगा। तो sixty plus seven point zero के करीब ये आ जाता है। यदि हम दोबारा से करते हैं तो ये आ जाएगा पॉइंट जीरो फाइव। तो आंसर क्या हो गया, sixty sixty seven point zero five जो है इसकी मॉडल वैल्यू जो है वो कितनी आ जाएगी, मोड वैल्यू 67.05 जो है इसकी मॉडल वैल्यू आएगी। समझ में आया आप लोगों को? हमने पहले एक बारह को दस से गुणा कर लिया, जोड़ना हमें बाद में है, ये ध्यान रखना है। पहले हमें मल्टीप्लिकेशन करना है, उसकी वैल्यू निकालनी है और फिर उसको हमको जोड़ना है। तो इस तरह से आप कैलकुलेशन के द्वारा मॉडल वैल्यू निकाल सकते हैं। ये हमने कौन सा मेथड काम में लिया था, इंस्पेक्शन मेथड। अब दूसरा मेथड जो मैं आप लोगों को बता रही हूँ, grouping and analysis table method के द्वारा आप लोग किस तरह से जो मॉडल वैल्यूज निकालेंगे। तो सेम वैल्यू हमें यहाँ पर करना है, वही तरीका हमें अपनाना है। सबसे पहले हम इसके अंदर मॉडल क्लास मैंने आपको ग्रुपिंग एंड एनालिसिस मेथड बता बता रखा है आप लोगों को कि कब कैसे निकालते हैं। ग्रुप बना करके one plus two discrete series में जैसे बताया था, वैसे ही इसमें भी हमें ग्रुप जो है वो बनाने हैं। तो वन प्लस टू तो ये फ़र्स्ट कॉलम ये हो गया, ज़ाहिर है दूसरा कॉलम में टेन टू ट्वेल्व हो जाएगा, ट्वेंटी फोर सिक्सटीन कितना हो जाएगा, फोर्टी फोर्टी हो जाएगा, ठीक है, फोर चार और तीन ये हो जाएगा सात, और ये वैल्यू हम लिखें नहीं लिखें कुछ फर्क नहीं पड़ता। दूसरे में टू प्लस थ्री टेन और ट्वेंटी फोर कितना हो जाएगा, थर्टी फोर हो जाएगा, सिक्सटीन प्लस फोर कितना हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा, और ये थ्री वन फोर फोर हो जाएगा। अब हमें तीसरी जो वैल्यू है one plus two plus three means one plus two plus three, तीन जो फ्रीक्वेंसीज हैं इनको जोड़ना है, चौबीस और दस चौंतीस और दो छत्तीस हो जाएगा, थर्टी सिक्स ये हो जाएगा, सोलह और चार बीस तीन तेईस, ये दूसरी फ्रीक्वेंसी जो तेईस है इसको हम छोड़ देते हैं, कोई फायदा नहीं है लिखने का इसका। एंड नेक्स्ट जो है two plus three plus four, two plus three plus four plus twenty four plus sixteen कितना हो जाएगा, फोर्टी प्लस टेन कितना हो जाएगा, फिफ्टी, ठीक है। और उसके बाद में ये जो फोर थ्री चार और तीन सात और एक आठ, ये वैल्यू हो जाएगी आठ। अब three plus four plus five, three four five, चालीस और चार चौवालीस, फोर्टी फोर हो जाएगा ये, और ये फोर रह जाएगा। यार लिखे नहीं लिखे कुछ फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। नाउ अब इसमें वही तरीका हमें अपनाना है, मैक्सिमम जो फ्रीक्वेंसी है उसको हमें अंडरलाइन कर लेना है। ये थर्टी फोर है, थर्टी सिक्स है, फिफ्टी है और फोर्टी फोर है, ठीक है। अब ग्रुपिंग एंड एनालिसिस टेबल अपने को तैयार करनी है। ग्रुपिंग हमने कर ली है, एनालिसिस टेबल अब हमें तैयार करनी है। तो एनालिसिस टेबल तैयार करने के लिए आप लोगों को क्या करना है कि सबसे पहले कॉलम लिखने हैं, छह कॉलम हम हमेशा बनाने हैं हमको, तो छह कॉलम हमने नीचे कॉलम हमने लिख दिए हैं। और उसके बाद में हमने जो क्लास है उनको हमने zero to five, five to ten, ten to fifteen, to thirty to thirty five तक यहाँ पर लिख दिया है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि कॉलम कहाँ पर लिखने हैं और जो क्लास इंटर वाली चीज़ें हैं या मार्क्स हैं उनको आपको कहाँ पर लिखना है, ठीक है। नाउ अब फर्स्ट कॉलम में मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी कितनी है, ट्वेंटी फोर। ट्वेंटी फोर किसके लिए है ये मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी, टेन टू फिफ्टीन के लिए। तो टेन टू फिफ्टीन पर हम सबसे पहले एक राइट का निशान लगा देते हैं, ठीक है। दूसरी कॉलम में फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा किसकी है, फोर्टी। फोर्टी किसके द्वारा है, फोर्टी, टेन टू फिफ्टीन और फिफ्टीन टू ट्वेंटी। तो टेन टू फिफ्टीन और फिफ्टीन टू ट्वेंटी के सामने हमने राइट टिक लगा दिया। इसी तरह से तीसरे में है थर्टी फोर। थर्टी फोर किसके साथ में है, फर्स्ट सेकंड और थर्ड, मीन्स जीरो से पाँच ठीक है, तो जीरो से पाँच, सॉरी थर्टी फोर है, two plus three, five to ten, तो five to ten, ten to fifteen और फिफ्टीन टू ट्वेंटी, तीन टू प्लस, थर्ड कॉलम है two plus three, two plus three दो ही बार हमें लिखना है, सॉरी, तो ये वाला है टेन टू फिफ्टीन और ten to, five to ten और टेन टू फिफ्टीन। फोर्थ कॉलम जो है one plus two plus three का वैल्यू है थर्टी सिक्स, तो means zero to five, five to ten और टेन टू फिफ्टीन। नेक्स्ट जो कॉलम है फिफ्थ वाला कॉलम जो है उसके अंदर वैल्यू है two plus three plus four को हमने जोड़ा है, तो टू प्लस थ्री कौन सा हो गया, five to ten, ten to fifteen और फिफ्टीन टू ट्वेंटी। एक minute, thirty six one plus two, sorry ये मैंने गलत कर दिया है, one plus two plus three है फोर्थ कॉलम है, तो जीरो टू फाइव से शुरू होगा ये, one plus two plus three, zero to five to ten और टेन टू फिफ्टीन, ये नहीं आएगा इसके अंदर। ठीक है, तो ये क्योंकि one plus two plus three है फोर्थ कॉलम में, तो zero to five, five to ten, ten to fifteen, zero to five, five to ten, ten to fifteen. And fifth column में है fifty, two plus three plus four, two plus three plus four means five to ten, ten to fifteen and fifteen to twenty. And last है forty four, three plus four plus five, three plus कौन सा है, थ्री कौन सा होगा, ten to fifteen and fifteen to twenty और ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ पर आप जोड़ रहे हो, देख रहे हो, आपको साफ पता चल रहा है कि जो टेन टू फिफ्टीन है, one two three four five six, six times ये आया है। ठीक है, तो मैक्सिमम क्योंकि टेन टू फिफ्टीन वाला जो, अ, भाग है वो सबसे पहली बार आया है, अतः सबसे ज़्यादा बार आया है, अतः इसकी जो मॉडल क्लास होगी वो, वो कौन सी हो जाती है, ट्वेंटी फोर जो है सबसे ज़्यादा बार, टेन टू फिफ्टीन जो है सबसे ज़्यादा बार आया है, तो इसकी मॉडल क्लास हो जाएगी टेन टू फिफ्टीन। ठीक है, क्योंकि ये छः बार आया है, तो इसका आंसर हो जाएगा ten to fifteen modal class जो है इसकी होगी। इसी सवाल को हम फिर फॉर्मूले के द्वारा भी कर सकते हैं, L one is equals to del one upon L one plus is equals to del one plus del two into I. ठीक है, यहाँ पर अब आपने निकाल लिए क्लास टेन टू फिफ्टीन है, मॉडल वैल्यू जो है इसकी लोअर लिमिट जो है इसकी कितनी है, टेन है, प्लस डेल वन कितना हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी ये एफ वन है, ये एफ जीरो हो जाएगा, ये एफ टू हो जाएगा, तो del one is equals to F one minus F zero is equals to F one कितना है, twenty four minus ten means fourteen ये हो जाएगा। डेल टू कितना हो जाएगा, F one twenty F one minus F two, twenty four minus sixteen तो ये कितना हो जाएगा? आठ। इसके क्या हो जाएगा ये? डेल वन आठ हो जाएगा। और क्लास इंटरवल कितना है? Five. I is equals to कितना है यहाँ पर? फाइव आ रहा है। ठीक है, तो अब आप निकाल सकते हैं डेल वन कितना आपने लिखा है, fourteen, fourteen plus eight into ten जो है वो आप लोग यहाँ पर, सॉरी फाइव, क्लास इंटरवल यहाँ पर कितना है फाइव, तो अपन यहाँ पर कर सकते हैं five. Ten is equals plus forty, चौदह पंजे सत्तर यहाँ पर हो जाएगा, चौदह और आठ कितना होगा बाईस जो है यहाँ पर आ जाएगा। अब आप टेन प्लस सेवेंटी को ट्वेंटी टू को डिवाइड करोगे, सेवेंटी तीन बार जाएगा, छियासठ, दस में से छः गए चार, पॉइंट लगा करके जीरो बढ़ाएंगे तो एक, थ्री पॉइंट वन के करीब जो है ये आंसर आ जाता है। ठीक है, तो इसका वास्त आंसर क्या हो जाएगा, दस तीन तेरह पॉइंट एक। आगे हम निकाल सकते हैं कंटिन्यूएशन में, तो इसका बेसिकली आंसर क्या हो जाएगा, तेरह पॉइंट एक जो है इसकी मॉडल वैल्यू होगी। तेरह पॉइंट वन जो है मार्क्स मॉडल वैल्यू होगी। तो इस तरह से आप किसी भी सवाल को कैलकुलेशन के द्वारा, ग्रुपिंग एंड एनालिसिस मेथड के द्वारा या फिर कैलकुलेशन के द्वारा भी आप बहुलक अंक जो है वो इसके अंदर निकाल सकते हैं। तो यदि आप ग्रुपिंग और एनालिसिस मेथड करते हैं तो भी आपको ये कैलकुलेशन, ये फॉर्मूला जो है आपको मॉडल के लिए, मॉडल क्लास, मॉडल वैल्यू निकालने के लिए ये फॉर्मूला जो है आपको लगाना पड़ेगा। इंस्पेक्शन मेथड में आप डायरेक्ट फॉर्मूला लगा सकते हैं, लेकिन ग्रुपिंग एंड एनालिसिस टेबल में, इंस्पेक्शन मेथड में आप लोगों को पहले ग्रुपिंग एंड एनालिसिस टेबल बनानी होगी और फिर उसको आपको फॉर्मूले के अंदर फिट करना होगा। Thank you.